तो गुड मॉर्निंग फ्रेंड स्वागत है आप सबका चलिए धियान दिजिएगा आज का यह वीडियो है कंप्यूटर से संबंधित एमसी क्यों है यह वीडियो आपका होस्टल वाडन पटवारी जितने भी इस्ट्रेट लेवल जो एक्जाम में जिसमें कंप्यूटर से संबंधित प्रश्ण पूछे जाते हैं सभी के लिए इंपोर्टेंट है ध्यान दिजिएगा वीडियो को कंप्लेट देखना है और यह पर option भूसर है तो इसका जो सही SophiaDare सबी होता है विंडोfry्क सेथ उक्यासरी इक्षपी को compay एक ज्यान दिए यद्यों दूदा हो तो यह याद रखने के ब्लूटूथ फाइल ट्रांसफर इसी के अंतरगर्थ होता है केलकुलेटर कमांड प्राम्ट कनेक्ट टू नेटवर्क प्रोजेक्ट गेटिंग स्टाटेट मैथ इन्पूट पैनल नोट पैड भी इसी के अंतरगर्थ होता है ध्यांद जीगा इंपोर्टेंट है पेंट हो गया है रिमोट डेस्क टॉप कनेक्शन रन स्नीपिंग टूल साउंड रिकॉरडर इस्टिकी नोट्स ठीक है याद रखना है विंडो एक्सप्लोरर इस ऑफ एक्सेस ठीक है और सिस्टम टूल टेबलेट पीसी यह सब किसके अंतरगर्थ आता है धियान दीजिएगा यह आप अपन नमबर और यह जीओ डाटाबिस ध्यांधि जेगा जिएओ डाटाबस कहा जाता है चलिए पहले तो हम लोग यह समझते हैं की डाटाबिस होता क्या है तो डाटा बेस दोसतों याद रखने कई सारे डेटा का जो एक समोह होता है जो आकड़ा होता है एक एक करकी जो स संग्राला होता है डेटा का ठीक है आकड़ा आकड़ों का जो है एक व्यवस्तित संग्राला होता है याद रखेगा है और इसे व्यवस्तिक तरीके से स्टोर किया जाता है याद रखने और ज़रुरत पढ़ने पर इस डाटा को असानी से एकसेस किया जाता है याद रखेगा जो हैं व्यक्तित करने कि लिए उपयोग किया जाता है कौनकौन सेहार है एक्जाम में पूछा जासकता है थियान दीष जाण दिएक adult 的 dbMS data duż management system ठीक है तो data damage system कि अंतरगर्द कौन कौन से जो है software का उपयोग किया जाता है ठीक है इनी को database software भी बोलते हैं धियान्द ज्यग पूछा जा सकता है कि निमने लिखित में से कौन सा है जो database management software के अंतरगर्थ नहीं आता है या database management system के अंतरगर्थ नहीं आता है तो याद रखने यह जितने भी है database software है database management software है याद रखने है mysql postgreysql Microsoft access जो BCA किये होंगे आपको पता ही होगा जस्तों MS access के बारे में SQL server अगला दिखेगा file maker है याद रखेगा file maker को उसके बाद oracle oracle IDBMS ठीक डीबेस क्लीपर foxpro ठीक है तो यह सब database management software है इसको याद रखना है lifetime के लिए ओके चलिए देखेगा stream के playback में जो भी लंब होता है वह कहलाता है क्या कहलाता है देख लिजेगा correct answer है option number c है जीटर कहलाता है याद रखना है जीटर कहलाता है चलिए ध्यान दिजेगा कि जब एक signal को भेजा जाता है एवं उसे receive किया जाता है तो इस प्रक्रिया के दोरान दोस्तों लगने वाला समय या विलंब को ही क्या बोलते है जीटर कहते है तो ध्यान दिजेगा ज लिखे जाने वाली पिक्सल की संख्या को खाली स्थान कहते हैं क्या कहते है इंपोर्टेंट प्रशन है और करेक्ट चैंसर है तो fraction नंबर एंधि तो श्शन रखना है तो याद रखने पीसी कार्ड से है ठैक वीडेंरियो कार्ड जिसें दिस्पले कार्ट कार्ड ग्राफि याद रखना है कि यहाँ क्या होता है expansion card है यह जो display device जैसे आपका computer monitor के लिए output image की एक feed तयार करता है याद रखना है कि इसी के साहता से जो है video image अच्छे quality में दिखाई देता है याद रखना है output के लिए तो धियान दिएगा important है fill rate वह है दोस्तों जिसमे graphics card pixel की संख्या को memory में प्रती सेकेंड की दर से दोस्तों write करता है ठीक है याद रखेगा कि इसे megapixel या gigapixel प्रती सेकेंड से मापा जाता है याद रखना है कि video card या graphics card में दोस्तों fill rate जितना अधिक होगा video quality जो है उतनी अच्छी या अधिक होगी तो याद रखेगा graphics card जो है important है और graphics card जो है बनाने वाले विभिन कंपनिया है important asus याद रखना इसको जीगा बाइट और यूगा जो टेक है और सेफ फिरे और इन्नो 3D ठीक है तो याद रखना है यह अधिक तर जो है अभी आधुनिक graphics card की जो memory चम तक कितनी होती है एक GB से लेके 12 GB तक होती है और जनरली जो video editing करते हैं computer में जो फोटो सॉप में काम करते हैं या coral draw में काम करते हैं या video rating करते हैं उसके लिए graphics card जो है लगाना अनिवारा रहता है उसी के सहता से अच्छा video चलता है या image अच्छे quality में दिखता है ओके याद रखेगा important है यह ठीक है चलिए यह वाला प्रशन देखे computer की task manager को किस की combination से खोला जा सकता है तो option है यहाँ पर करेक्ट अंसर है जो सो option number है अल्ट कंट्रोल डिलीट याद रखना है तीनों की जो है combination से खोला जा सकता है task manager को ओके चलिए possible हो तो यहाँ पर मैं practical करके दिखाऊंगा चलिए अगला प्रशन देखते हैं यह है देखे में इस वर्ड में नया फाइल खोलने के लिए सौट कट की है तो नया फाइल खोलने के लिए है तो सिंपल सा प्रशन है बनना चाहिए यह ना करेक्ट अंसर है उस तो option number B है याद रखने control प्लस N CTRL प्लस N ध्यान दिखेगा और याद रखेगा अगला प्रशन यह है देखे MS PowerPoint में किसी स्लाइट सो को प्रारम करने ही तो किस बटन को दबाया जाता है तो यह भी इंपोर्टेंट है करेक्ट अंसर दूस्तों आप्सन नंबर D है एफ 5 को दबाया जाता है ध्यान जीगा स्लाइट सो के लिए तो याद रखेगा है तो यह सौट कट की है ध्यान जीगा control प्लस F1 स से सो हाइट रीबन होता है जो उपर में होता है ना मेनू बार के नीचे ठीक है और उसके बाद CTRL प्लस F2 प्रिंट प्रिव्यू देखने के लिए एफ 12 सेव करने के लिए ठीक है सेव डायलोक्स बॉक्स खोलने के लिए एफ 12 ध्यान देजिएगा control प्लस पी है ना प्रिं उप्रिंट मूवीज इमेजिस एवां फोटो ग्राफ को इस्टोर किया जाता है तो किस में इस्टोर किया जाता है एक और याद रखना है फाइल सर्वर में देखें निमने लिखित में से कौन सा विंडूज वर्जन चौन सट बीट प्रोसेसर को सपोर्ट करता है ध्यान दिएगा कंप्यूटर में दो ही बीट होते हैं एक 32 बीट और एक 64 बीट ध्यान दिएगा इसका जो सही आंसर है दोस्तों आप्सन नंबर भी है दिएगा विंडोस एकसपी चलिए देखेगा कि बीट जो है ना बाइनरी डिजीट जो की प्रोसेसर से सुरू हता है याद रखने और 32 बीट प्रोसेसर पर कारे करने वाला कंप्यूटर दोस्तों 32 बीट से डाटा यूनिट्स पर कारे करता है ध्यान दिएगा जो 32 बीट का जो कंप्यूटर है वो 32 बीट से डाटा रिट करता है ध्यान दिजे ना 32 बीट तक वो जो है कारे करता है ठीक है ध्यान दिजेगा और 32 बीट प्रोसेसर पर कारे करने वाला जो है कंप्यूटर 64 बीट वर्जन का जो है ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल नहीं कर सकता ध्य तो कौन सा जादा अच्छा है 24 बीट वाला जादा अच्छ है पूछ सकता है अग्जाम में आज कल 32 वाला जो है ऑपरेटिंग सिस्टम इस्टॉल नहीं किया जाते और याद रखना है कि 32 bit और 64 bit प्रोसेसर में दूसरा बड़ा अंतर रैम सपोर्ट को लेकर रहता है याद रखना है कि 32 bit computer अधिकतम दोस्तों 3 से 4GB RAM सपोर्ट करता है जबकि 64 bit जो प्रोसेसर है वह 4GB 8GB 16GB तक जो है RAM सपोर्ट करता है ठीक है अभी के जितने भी operating system आ रहे हैं 8GB RAM 16GB RAM यह लगा होता है ध्यान दीजेगा और याद रखना है दूस्तों कि Windows विश्टा हो गया Windows XP हो गया Windows 7 हो गया Windows 8 Windows 10 यह सब दूस्तों 64 bit वरजन में आती है ठीक है 64 bit operating system है ठीक है पूछा जाता है एक्जाम में ठीक है आप मार्केट में जाओगे तो उसमें दिया रहता है कि आप 32 bit लोगे कि 64 bit लोगे ठीक है तो 64 bit वाला जो प्रोसेसर है वह अच्छा रहता है ध्यान दिजेगा और याद रखने कि अपनी computer का जो है bits जानने के लिए काल ही में चर्चित डायवल पीसी इसका संबंद किस्से है तो यह भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है तो यहां पर ऑप्सन है देखेगा करेक्ट आंसर है ऑप्सन नंबर ए है computer virus ध्यान दिजेगा यह computer virus है तो इंपॉर्टेंट है हस्टल वाडन के लिए तो याद र इसको क्या होता है नुकसान पहुंचता है और उसके बाद user से धन मांगा जाता है पैसों की मांग किया जाता है ठीक है तो यह ध्यान दिजेगा चलिए इसको भी देख लीजेगा यह कुछ computer virus है जो की होस्टल वाडन के लिए important है ध्यान दिजेगा इसको अच्छे से एडवार ठीक है यह सब आप पढ़ लिजेगा important है यह सब ठीक है एक्जाम की द्रिष्टी कोड से मैलिसा कोड्रेड ठीक है और भी है देखे happy birthday जोसी यह important है भारत में दिखाई देने वाला यह पहला वाइरस है याद रखिएगा सीब्रेर और मंकी और देखे वाल हाफ माइकल एंजोलो क्रीपर यह क्रीपर के बारे में कई बर पूछा गया है धियान दीजेगा वंदे मात्रम है और आपका चंगो मंगो आई लव यू ठीक है लोबक यह भी आपका वायरस है ठीक है तो यह सब ध्यान दीजेगा यह computer की पूछा जा सकता है एक्जाम में तो उच्च गती हाई स्पीड होता है सटिकता एक्विरेशी देता है एक्विरेशी के शाहत काम करता है इस मराड सकती तो होता ही है ठीक है त्वरित निर्ण है और कार कुशलता गोप नियता भी है तो याद रखना है यह सब कंप्यूटर की जो है विसेस्ता हैं ओके देखें माइक्रो सॉप्ट का सर्च इंजन खाले स्थान है तो क्या है यहां पर देख लीजेगा अगला वीडियो में मैं लाओंगा जितने भी सर्च इंजन है वो ओके चलिए यह वाला प्रशन देखें इन में से किस वर्स गूगल इस्थापित हुआ तो यह वाला प्रशन आप लोगों के लिए है ओके चलिए यह है अप्सन इसका जवाब आप लोग को देना है कमेंट आप लिए और इसका पीडियेफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और हाँ दुस्तों है यह वीडियो आधिरात को रिकॉर्ड हो रहा है तो प्लीज अधिक शेयर करिएगा और वीडियो में नह हो तो प्लीज स्क्राइब जरूर कर लिजेगा चले बहुत बहुत धन्यवाद शुक्रिया